नमस्कार, मेरा नाम है भीमा चित्रा। स्वागत है एक और महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन में। लोगों की सुर्खियों में यह खबर बना हुआ है 2000 के नोट बंद हो चुके हैं और अफरा तफरी मची हुई है। हालाँकि पूरा मामला क्या है, इस मामले को आपको ध्यान से समझने वाली बात है। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पे आपको कई तरह की खबर मिल जाएँगी, चाहे वो खबर किसी भी चीज़ की हो, गलत से सही दोनों इन्फॉर्मेशन। अब समझने वाली बात यह है कि आप कौन सा इन्फॉर्मेशन देखना पसंद करते हैं। देखिए, यहाँ पर दिक्कत ये नहीं है कि 2000 के नोट बंद हो चुके हैं, दिक्कत ये है कि आपको गलत इन्फॉर्मेशन मिल रही है। तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि 2000 के नोट बिल्कुल बंद नहीं हुए हैं। अगर आपके पास 2000 रुपये के नोट हैं तो आपको बिल्कुल डरने की बात नहीं है। यहाँ पर सरकार ने साफ-साफ आपको आदेश दिया है कि तेईस मई तेईस मई 2023 से किसी भी बैंक में जा सकेंगे नोट और एक्सचेंज कर सकेंगे। और ये डेट आपको कन्वर्ट किया है मई से लेकर सितंबर तक, यानी कि अगर आप कैलकुलेट करें तो मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर आपके पास तीन से चार महीने हैं और आराम से आप कितना भी नोट क्यों ना हो आप एक्सचेंज कर सकते हैं। एक्सचेंज करने का मतलब ये नहीं कि आप पैसे दे के पैसे लेंगे, आप अपने अकाउंट में पैसे जमा कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर जो सरकार का हिसाब है कि लोग रिपोर्ट के मुताबिक ये बात निकल कर आ रही है। हालाँकि आम जनता को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आम जनता अपने दैनिक जीवन के सौ, दो सौ, चार सौ रुपये कमाती है और वो खर्च कर देती है। तो दो हज़ार की बात तो छोड़ ही दीजिए, क्योंकि उनके पास दो हज़ार का नोट है ही नहीं। ये प्रॉब्लम है बड़े लोगों के, और बड़े लोगों के पास ही दो हज़ार रुपये है, तो उनको पता है कि उनको दो हज़ार कैसे एक्सचेंज करना। हाँ, अब जिसके पास कमरे भर के, बोरी भर भर के रुपए हैं तो उनके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि वो पैसा सरकार के नज़र में नहीं थी और जैसे ही वो बैंक में जमा करेंगे वो पैसा सरकार के नज़र में आ जाएगी। तो समझने वाली बात यहाँ पर यह है कि आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं लेना है और गलत न्यूज़ से आपको दूर रहना है। मुद्दा यही है कि आपका पैसा बिल्कुल सुनिश्चित है, आपके पास तीन से चार महीने के टाइम है, आप आराम से अपने नोट को एक्सचेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। दिक्कत ये उन लोगों के लिए है जिनके पास अथाह पैसे हैं, अनगिनत पैसे हैं, इनफाइनाइट पैसे हैं। तो आपका मामला यही है, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये सरकार की ऑफिशियल न्यूज़ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। आपको यही सब कहा गया है जो मैं आपको अपने भोजपुरी भाषा में बता रहा हूँ। तो देखिए, आपको बिल्कुल यहाँ पर वही मामला है। और इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि जो आम जन काफ़ी भ्रमित हैं, परेशान हो, वो परेशान बिल्कुल ना हो। ये परेशानी उन लोगों के लिए है जिनके पास बहुत ज़्यादा रुपए हैं और उन्होंने कैश अपने पास इकट्ठा करके रखा है। तो सरकार का प्लानिंग यही है कि जो ब्लैक मनी लोगों के पास है वो ऑलरेडी बैंक के आंकड़े में आए, रिजर्व बैंक के आंकड़े में आए और नोट को काफ़ी लोगों ने दबा के रख लिया है, जिससे ब्लैक मनी इकट्ठा हो गई है। तो इससे काफ़ी फ़ायदा भी होने वाला है और बड़े लोगों को काफ़ी नुकसान है। हालाँकि आम जन जो एक छोटे गरीब तदबा लोग के हैं, किसान मजदूर, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है।
सो आई होप कि वीडियो की बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अगर देखिए अभी भी आपका कोई डाउट है और आप चाहते हैं कि इन्फॉर्मेशन और आपको बेहतर तरीके से मिले या कुछ आप कमेंट पर्सनली करना चाहते हैं, कोई पर्सनली बातें जानना चाहते हैं, तो आप वीडियो पे कमेंट करिएगा। कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है, आप अपनी बातों को रख सकते हैं और आपका उसका जवाब जरूर मिलेगा। साथ में वीडियो पसंद आई हो तो शेयर कीजिएगा दबा के, और भाई आपके सामने लाल बटन दिख रही होगी तो सब्सक्राइब भी करिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, good bye.